नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आईपीएल 2024 T20 WORLD CUP में DINESH KARTHIK को खिलाओ, अंबाती रायडू के बयान पर इरफान पठान ने नहीं जताई सहमति, खूब उड़ाया मजाक। आईपीएल 2024 में आरसीबी टीम के विकेटकीपर बैटर DINESH KARTHIK ने सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ खेले गए मैच में ताबड़तोड़ बैटिंग कर हर किसी का दिल जीत लिया। इससे पहले मुकाबले में DINESH KARTHIK को मुंबई इंडियंस के पूर्व कप्तान रोहित शर्मा चढ़ाते हुए नजर आए थे। स्टंप माइक में यह आवाज रिकॉर्ड हुई थी कि रोहित दिनेश को बोल रहे हैं कि T20 विश्व कप खेलना है कार्तिक, ये क्या कर रहा है। इसके बाद अगले मैच में लगा कि DINESH KARTHIK ने रोहित की बातों को सीरियस ले लिया। चिन्ना स्वामी के मैदान पर DINESH KARTHIK ने 35 गेंदों का सामना करते हुए 5 चौके और 7 छक्कों की मदद से 83 रन की तूफानी पारी खेली। हालाँकि कार्तिक की मेहनत आरसीबी की टीम के किसी काम नहीं आई और आरसीबी को मैच में 25 रन से हार का सामना करना पड़ा। मौजूदा सीजन में यह आरसीबी की टीम की छठी हार रही, लेकिन DINESH KARTHIK की पारी ने सेलेक्टर्स को विश्व कप स्पॉट के लिए कंफ्यूजन में डाल दिया। दरअसल आरसीबी बनाम सनराइजर्स हैदराबाद के मैच के दौरान स्टार स्पोर्ट्स के एक शो में पूर्व भारतीय क्रिकेटर अंबाती रायडू ने आरसीबी के स्टार DINESH KARTHIK को बैक किया और कहा कि उन्हें T20 विश्व कप 2024 के लिए 15 सदस्यीय स्क्वाड में शामिल करना चाहिए। उन्होंने आगे ये भी कहा कि DINESH KARTHIK शायद इस टूर्नामेंट के बाद संन्यास ले सकते हैं। रायडू ने कहा कि मैं उन्हें काफी सालों से देखता आ रहा हूं, वह काफी टैलेंटेड हैं, वह हमेशा एमएस धोनी के मार्गदर्शन में रहे, लेकिन उन्हें पर्याप्त मौके नहीं मिले। हो सकता है कि वह एक आखिरी बार भारत के मैच विनर की भूमिका निभाए, क्योंकि विश्व कप की ट्रॉफी भारत को जिताने के साथ ही वह अपने cricket करियर को अलविदा कह सकते हैं। मुझे लगता है कि बीसीसीआई को उन्हें विश्व कप की टीम में मौका देना चाहिए। रायडू की इस प्रतिक्रिया पर पूर्व भारतीय ऑलराउंडर इरफान पठान, जो स्टार स्पोर्ट्स के इस डिस्कशन के दौरान मौजूद थे, वह हंसने लगे। उन्होंने कहा कि माना कार्तिक शानदार फॉर्म में है, लेकिन विश्व कप के दौरान खेलने का प्रेशर अलग होता है, क्योंकि वहां कोई इंपैक्ट प्लेयर का नियम नहीं होता। इरफान ने आगे कहा कि देखो, मैं DINESH KARTHIK की जरूर तारीफ करूंगा, वह टॉप क्लास फॉर्म में नजर आ रहे हैं, लेकिन भारतीय cricket के लेवल अलग है। विश्व कप में आप अनकैप्ड प्लेयर्स को मौका नहीं देता कि जो आपको बॉलिंग करे। विश्व कप में कोई इंपैक्ट प्लेयर रूल नहीं होता, वहां सिर्फ 11 प्लेयर्स होते हैं, ऐसे में वहां प्रेशर भी अलग होता है। धन्यवाद दोस्तों कि आपने हमारे यूट्यूब चैनल पर हमारे साथ समय बिताया। हमें आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें फॉलो करें ताकि आप हमारे आने वाले वीडियो को न चूकें। धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में।